इस वीडियो में हम बात करेंगे लिक्विड्स में thermal expansion कैसे होता है। देखो, हमें पता है कोई भी liquid किसी कंटेनर में ही एग्जिस्ट कर पाता है। ये कोई कंटेनर है जिसका वॉल्यूम V है और V volume तक मैंने इसमें मान लिया कि इसमें कोई liquid जैसे वाटर इसमें फिल है, भरा हुआ है। जैसे ही मैं इसको टेम्परेचर दूँगा इसको कंटेनर को, तो कंटेनर से सप्लाई हीट होगी किसको, वाटर को। वाटर का टेम्परेचर बढ़ेगा, वाटर का टेम्परेचर बढ़ेगा तो वाटर में एक्सपेंशन होगा। वाटर में एक्सपेंशन के साथ साथ कंटेनर का भी टेम्परेचर बढ़ा है तो कंटेनर में भी एक्सपेंशन होगा, ठीक है। तो चूँकि अगर हम ये कांस्टेंट मान लें कि भाई, ये मान लें कि कंटेनर में कोई भी एक्सपेंशन नहीं है, कंटेनर अपनी जगह कांस्टेंट है, ठीक है, तो वॉल्यूम ही अकेला एक्सपेंड होगा, तो हम मान लेंगे, हम मेजर कर सकते हैं इजीली कि वॉल्यूम इस पॉइंट से इस पॉइंट तक एक्सपेंड हो गया। लेकिन होता क्या है कि वॉल्यूम, अ, liquid के एक्सपेंशन के साथ साथ कंटेनर भी एक्सपेंड हो रहा है, ये भी अपना वॉल्यूम को इंक्रीज़ कर रहा है। तो जब ये अपना वॉल्यूम इंक्रीज़ कर लेगा तो वाटर का जो लेवल है यहाँ, वो यहाँ से थोड़ा सा डाउन आ जाएगा, ठीक है। तो हम ये क्लियरली कैलकुलेट नहीं कर पाएँगे कि वॉल्यूम वास्तव में वाटर का कितना वॉल्यूम एक्सपेंड हुआ है ना। तो हम इसका रियल एक्सपेंशन नहीं निकाल पाएँगे अकेले वाटर को लेकर। ये तो इस कंडीशन में हम कह, कहेंगे कि ये इसका एक एपरेंट एक्सपेंशन है, ठीक है। तो रियल एक्सपेंशन कैसे फाइंड करेंगे, तो वही फिक्स टेम्परेचर टी दे रखा है हमने पूरे सिस्टम को, टी डेल्टा टी टेम्परेचर का चेंज दे रखा है हमने इसको, तो वही टेम्परेचर का चेंज किसके लिए काम करेगा, कंटेनर के लिए, वही टेम्परेचर liquid के लिए काम करेगा, उसी टेम्परेचर पे दोनों ही आपस में एक्सपेंड होंगे। तो यहाँ पर जो हम एक्सपेंशन फाइंड करेंगे वो पहले करेंगे liquid में कितना एक्सपेंशन हुआ, ठीक है। तो liquid में जो एक्सपेंशन होगा, जब हमने फिक्स टेम्परेचर दे दिया ना इस पूरे सिस्टम को, तो वो फिक्स टेम्परेचर अगर अकेला वाटर को मिलता तो वाटर एक्सपेंड होता, लेकिन वो टेम्परेचर साथ में कंटेनर को भी मिला हुआ, कंटेनर भी एक्सपेंड होगा यहाँ पर। तो पहले कैलकुलेट करेंगे हम एक्सपेंशन किसके लिए, वाटर के लिए। तो ये वाटर का एपरेंट एक्सपेंशन के लिए डेल्टा we इसमें चेंज आ गया, apparent change gamma A V naught delta T, ठीक है। ये हो गया एपरेंट एक्सपेंशन इन liquid. अब कंटेनर भी चूँकि एक्सपेंड हुआ साथ के साथ, delta V is equal to gamma V naught delta T. Container का भी वॉल्यूम हमने वाटर के वॉल्यूम के बराबर माना we not, temperature भी सेम दोनों का, गामा दोनों के अलग अलग हैं। ये एपरेंट कोफिशिएंट है वॉल्यूम का, ये गामा है अकेला, ठीक है। डेल्टा we इसका चेंज इन वॉल्यूम कंटेनर का, और डेल्टा वी ए यहाँ पर liquid का चेंज है, ठीक।
रियल एक्सपेंशन कैसे फाइंड करें? रियल एक्सपेंशन जो होगा वो एपरेंट एक्सपेंशन और जो कंटेनर में एक्सचेंज हुआ, चेंजिंग आई उसके सम के बराबर होगा, ठीक है। सम अब यहाँ पर हम सम के बराबर क्यों ले रहे हैं रियल एक्सपेंशन? हमें तो वाटर का कितना एक्सपेंशन हुआ वो कैलकुलेट करना है, तो हम यहाँ पर वाटर में एक्सचेंज तो हमने देख लिया यहाँ पर एक्सपेंशन, हम यहाँ पर कंटेनर का एक्सपेंशन क्यों जोड़ रहे हैं इसमें रियल निकालने के लिए, वही हमें समझना है यहाँ पर। देखो, अगर हमने पहले माना था कि भी कंटेनर में कोई एक्सचेंज नहीं हो रहा था तो वॉल्यूम यहाँ से यहाँ जा रहा था, लेकिन अब क्या है, चूँकि वॉल्यूम, इसका वॉल्यूम भी चेंज हुआ है कंटेनर का, तो वो एक्सपेंड वाटर का लेवल डाउन चला गया, तो हम जो डेल्टा वी की वैल्यू ले पा रहे हैं वो वास्तव में फुल वैल्यू नहीं ले पा रहे, ठीक है। हम तो, हम तो थोड़ी सी कम वैल्यू ले रहे हैं ना, वो कम किसने की, वो कम हुई इस कंटेनर के एक्सपेंशन की वजह से, ठीक है। जितना कंटेनर में एक्सपेंशन हुआ है वॉल्यूम में, उतना एक्सपेंशन डिक्रीज हुआ है। अगर कंटेनर में एक्सपेंशन ना होता तो डेल्टा वी फुल एक्सपेंशन होता, हम उसको लेते वही रियल एक्सपेंशन हो जाता। लेकिन चूँकि कंटेनर में एक्सपेंशन हुआ है कुछ वॉल्यूम का, वही वॉल्यूम हमने डिक्रीज हो गया हमारा वाटर का, तो जो वॉल्यूम वाटर का डिक्रीज हुआ वो डिक्रीज, अ, किस, किस, किसकी वजह से हुआ, कंटेनर के एक्सपेंशन की वजह से, ठीक है। तो हमने वो डिक्रीज वॉल्यूम को ही लेकर वाटर को के लिए अलग इक्वेशन बनाई हमने, ये डेल्टा वी, ठीक। और उसमें से, अ, जो वॉल्यूम में कमी आई थी हमारे लिक्विड में, यहाँ से यहाँ डाउन हुआ था ये लिक्विड, जो कमी आई थी वो कमी, अ, इस एक्सपेंशन की वजह से आई थी, जो कंटेनर एक्सपेंड हुआ था, ठीक है। तो अगर हम कंटेनर के एक्सपेंशन को ऐड कर दें तो ये वाली कमी हमारी पूरी हो जाएगी, जो हमारी रियल, तो जैसी कंटेनर के एक्सपेंशन को हम ऐड करेंगे तो जो कमी वाटर की थी, वॉल्यूम की कमी, वो कमी पूरी हो जाएगी और ये रियल वाटर का रियल एक्सपेंशन बन जाएगा। इसलिए हमने क्या काम किया, रियल एक्सपेंशन फाइंड करने के लिए वाटर का एपरेंट एक्सपेंशन जो थोड़ा सा कम था उसमें से जो वॉल्यूम कंटेनर का वॉल्यूम थोड़ा सा चेंज हुआ, बढ़ा, जिसने इसकी वैल्यू को कम कर दी, इस वैल्यू को, वो थोड़ा सा बढ़ा, उसको हमने ऐड कर दिया, क्योंकि उसी की वजह से तो ये कम हुई है ये डेल्टा वी ए की वैल्यू। लेकिन वो उसने वॉल्यूम, कंटेनर के वॉल्यूम ने चेंज, कंटेनर के वॉल्यूम में जो चेंज हुआ उस वॉल्यूम ने ऐड करके वो उसको कंप्लीट पूरा कर दिया, उस वॉल्यूम को, जो भी वाटर के एक्सपेंशन की वैल्यू कम दिखी थी हमें वो पूरी हो गई। तो इस कंडीशन में हमें क्या मिल जाएगा, रियल एक्सपेंशन मिल जाएगा। और यहाँ से देख लेंगे हम V naught delta T, V naught इसकी वैल्यू रख देंगे, डेल्टा वी आर की V gamma R V naught delta T, delta V A की यहाँ से लिख देंगे gamma A V naught delta T, और यहाँ से कंटेनर के लिए gamma V naught delta T. ये वी नॉट ओरिजिनल वॉल्यूम और डेल्टा टी सब सेम है तो कैंसिल आउट हो जाएँगे और ये रिलेशन निकल के सामने आ जाएगी। Thank you.